नमस्कार बहुत स्वागत है आप सोवी का पब्लिक फस्ट में और मैं हूँ आपके साथ श्यवांगी जैन सावन में मीट पकाकर और नवरात्री में मचली खाने वाले विपक्षी नीता राहूल गांधी और तेजस्वी यादव पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने बड़ा निशाना साधा है प्यमोधी कि सब्यान पर पबलिक का क्या सुचना है क्या ये हिंदू भावनाओं को आहत कर तुस्टी करण की राजनीति का विपक्षी पैत्र है जानने के लिए पबलिक फस्ट सवाद दाताओं ने पबलिक से बातचीत की है देखिए पबलिक फस्ट पर प्रिंडी गडबंदन के लोगों को देश के ज्यादा तर लोगों के भावनाओं की कोई परवा नहीं है इन्हें लोगों की भावनाओं से खिलवार करने में मजाता ये लोग सावन में एक सजाय अपता जो सजार कोट में जिसको सजा की है जो जमानत पर है ऐसे बुद्रिन के घर जाके सावन के महने में मटन बनाने का मोज ले रहे है इतना ही नहीं उसका वीडियो बना करके देश के लोगों को जिड़ाने का काम करते हैं कानून किसी को भी कुछ भी खाने से नहीं रोकता है और नहीं मोदी रोकता है सभी को स्वतंत्रता है कि जब मन करें वेज़ खाए या नौन वेज़ खाए लेकिन इन लोगों की मनशा दूसरी होती है आगे वाला जो है मोदी अपना है मोदी ही सब कुछ है आगे वाले आपको अभी भारी लग रहा है बाद में मोदी अच्छा है मोदी सब के लिए अच्छा आत्मी है इसके बाद ये सिब चीजने गलते हैं इस पर बोर्ड बैंकिंग बेसर पड़ेगा इस पर बीजीपी को बहुत फायदा होने बाला है यदि बीजीपी सही तरीके से चल रही है वे ऐसे वी चलती रहेगी पी-एम मोधी ने तेजसी अदब के मश्चली वाले वीडियो पर और साथ ही राहूल गांधी के मतन पर सवाल उठाये है और साथ ही मुद्दा उठाया है इस पर आपकी कहराएगा मेरी राइव में यही है जो भी मास्क में दिरिक ओ इस तरीके से सोसल मेडिया पर खाते हुए डालेगा हम हिंदू सभी सनातनी उसका विरोध करेंगे और जो इस प्रकार का वीडियो वाइरल करता है मतलब वो सनातनी के फुल विरोध में है जो मतलब सिंदूस्तान का इसकोचा है और नाजने कितने से हिंदू भाई वेन होंगे जिनके भी मान सम्मान वह खास तोर से अभी जो नवरात्री का महूल चल रहा है एक दम इसी पर ही क्यों डाला गया मतला आप ले देके एक अलग पक्ष को अपने तरफ बढ़ावा दे रहा है और दूसरे पक्ष को जादा कुछ भी नहीं है इस पर आपकी कह रहा है मेरी राही है कि मैंने वीडियो देखा वो हेलिकाप्टर में वतलब उन्होंने एक वीडियो डाला था तो इसमें ना वो दिखाना चाह रहे हैं वाइरल होने के चक्कर में अभी चुलावी सिंसला है तो इस चक्कर में वो क्यों ऐसी वीडियो आई सामने नवरात्री के पहले दिन ही कि उस तरह का कोई भी काम किया गया तो इस पर आपकी क्या राया है सनातन धर्म को कैसे ठेस पहुंची है आप जैसे जो भी धर्म को पालन करते और जो भी धर्म में जानते तो उसके लिए थोड़ा सा ठेस तो प हम सोचें तो बिलकुल सनातियों को सनातनियों को इस पर ठोस पोची है बट फिर भी मैं यह करूँगा कि आदमी का खुद का अपना डिसीन है उसे क्या खाना है क्या नहीं खाना है उस पर कोई पावंदी नहीं हो सकती है अपको क्या लगता है कि इतने के बाद हिंदू वोटर्स का किस तरीके से चुनाव पर और वोट पर असर पड़ेगा मैडम बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा जो हिंदू होंगे वो ज्यादतर बीजेपी की तरफ जाएंगे क्योंकि बीजेपी हमेशा हिंदू की जो भावना हैं उनका ध्यान रखती है तो मेरा मानना है कि बीजेपी की तरफ लोगा रुजान ज़ादा होगा उनको नहीं खाना चाहिए नवरातरों में उसको आपन रोक नहीं सकते वो खा सकता है लेकिन अभी उनको सानातन धर्मे के हिसाब से अभी जो नवरातरे चल रहे है इसमें उनको नहीं खाना चाहिए और सो नहीं करना चाहिए यह अपने घर्में काम हो सकते हैं लोगों एड़टाइज नहीं होना चाहिए साथी सनातनियों को किस तरीके से इस बात पर फर्ट पढ़ा है उनको ठेस पोचेगी आप हमसे क्या चाहरा हूँ क्या नी चाहरा है आप चिकन खाओ मैटन खाओ मशली हमसे कोई फरक नहीं पढ़ दा लेकिन आप सो तो नहीं चीज को साथी आने वाले वक्त में हिंदू वोटर्स पर इस बात का कैसा प्रभाफ पड़ेगा अब हिंदू वोटर्स जैसे अभी एकता का आप लेके चलने हैं अगर एकता आजा है तो इस चुछ सामने जाइर नहीं करना चाहता है जैसे अब में हूँ तो मेरे पीचे कोई भी हिंदू भाई खाड़ा नहीं होगा मिया भाई है वो एक भाई का दूसरा भाई का सपोर्ट करता है तो यह अपने यहाँ पे हिंदू लोग जो हैं वो एक दूसरा साथ देना नहीं चाहते क्या आप इस चीज के समर्थन में सरीके से नवरात्रों के पहले दिन मचली खाते हुए वीडियो डालना गलत है ना मिटनी इसमें मेरी यह रहा है कि इसमें कानून आना चाहिए जो हमारे हिंदू सनातर धर में जो नो दिन के त्याहार है इसमें तो ना कोई प्रचारक जो भी प्रचार कर रहे हैं उसमें बिलकुल नहीं दिखाना चाहिए और पपू का तो कुछ कहीं नहीं सकते वो तो कुछ भी करके बता सकता है उससे तो यही उम्मीद है कि वो जो भी कार करता है सनातर के प्रती ही करता है और आगे भी उससे यही उम्मीद रहेगी और मैं तो यह कहूँगा कि कानून आना चाहिए इसके प्रती कि जब भी हिंदू के त्यहार आए कि इसमें सपेश पर से सरकार को नियम बनाना चाहिए कि इद पे रही तो चुटी मिलेगी लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि हिंदू बहर में छुट्टी जूर में तो कभी एससा नहीं हुआ के हिंदु दिखार में रखोट्टी की हरा ऑगूता सलमान के लिए नहीं आते आना चाहिए सनातनियों पर ऐसी विडियो उसका और इस तरीके की तमाम जो नेता है उनका कैसा प्रभाव पड़ा है अभी तो यह कहूंगा मैं की यह अभी जो अपना विजेपी जब से आई है तब से काफी हद तक नियम और सनातन धर्म में काफी पढ़ा है पहले इसके जो भी रहा हर प्रकार से उसको दबाया गया तो आगे भी विजेपी के लिए हम उम्मीद करेंगे कि अच्छी वो रहे उम्मीद के अच्छे वोटों से 400 प्लस ही रहेगी साथ ही देखिए आने वाले समय में हम सब चौनते लोग सपास चुनाफ सर पर हैं तो ऐसी वीडियो उसका वाइरल होना या ऐसे बयानों का वाइरल होना आपके सरीके से हिंदू होटर्स पर अर्सर डाल सकता है मैं इससे बढ़ने की उम्मीद है घटेंगे नहीं बढ़ेंगे ही तेजस्वी आदब और उन्हों ने जो करके दिखाया उससे काफी इंदों पे यह असर बढ़ा है कि इनने अपनी छबी मुसल्मान के प्रतिजागरित की है सर हमने देखा भी फिलहाल तेजसी आदब की मचली खाते हुए वही नवरात्रे के पहले दिन वीडियो वाइरल हो रही है उसके अलावा राहुल गांधी भी बोल चुके है वो मटन खाते है अप यह मोदी ने खुद ये मुद्दा उठाया है इस पर आपकी क्या राए है सरकार ने उनको पहले भी बिहार में एक भी शीट नहीं मिली थी और इस बार भी जीरो रहना है इसलिए वो बरगला रहे है लोगबावों को और विशेशकर मुसलिम वोटरों के लिए कर रहे है वो साथी आने वाले वक्त में हिंदू वोटर्स पर इस पूरे मुद्दे का क्या प्रभाव पढ़ने वाला है अकेला यही मुद्दा नहीं है, मुद्दा राम मंदिर भी है, मुद्दे बहुत सारे हैं, जिनका की हिंदू वोटर पे असर यह है कि हिंदू वोटर कॉंग्रेस या जो इंडी गद बंदा ने उसको वोट देना नहीं है, उनकी जो कॉंग्रेस की पहले भी 44 आई थी, अब चार पे भी रह जाएं तो बड़ी बात है, कॉंग्रेस का सफाया होना है और इंडी गद बंदन का सफाया होना इस देश चार सो पार जाना है आपकी क्या राए है इस पूरे मुद्दे पर, आप इस मुद्दे को पिस तरीके से देखते हैं? मैं इस मुद्दे को यह हिंदूओं को और सनातनियों का अपमानित लगातार करते आ रहे हैं, कोई आज पहली बार नहीं है, हर जगे, हर मोके पे, हर सभा में राहूल भी अपमानित करते हैं और इंडी गद बंदन के जित्ते भी हैं, चाहो तमिलनाडू हो, चाहो कोई भी जगे हो, सब जगे उनका काम हैं इंडी गद बंदन का कि हिंदूओं को और सनातनियों को अपमानित करना, किसी भी तरह है, और मुस्लिमों को किसी भी तरह है एपिजमेंट करना उनका, ताकि वो उनको वोट दे सकें हम तो यह जानते हैं कि वो खाते यह नहीं, इस पर क्या कहते हैं, खाते हुए उनकी वीडेो वायराल हो पर इसका और क्या प्रभाफ पढ़ने वाला है एक बार ये पता है अगर उन्होंने ये चीज किये तो उनको ये चीज शोबा नहीं देती है ये चीज नहीं करना चाहिए थी साथी देखे अब हिंदू वोटर्स का आने वाले समय में इस पूरे मुद्दे को देखते हुए क्या असर पढ़ने वारा है वोट बैंक पर जहां तक वोटर का प्रशन है ये तो कुछ निकाल जा सकता है क्योंकि लोग काम देखते हैं कि कोई भी वक्ति हो अभी जी साथ से मुद्दी जी ने बहुत अच्छे काम करा हैं तो लोग काम को ही सराएंगे नेता से तो कुछ काम रेता नहीं है अगर काम होगा तो अब लिक अबर काफी तरस्त है वाने वाले टाइम में यह यह पिक्षा है कि गवर्मेंट किसी की भी बने लेकिन कम से कम महेंगाई और बेरोजगारी पर थोड़ा ध्यान दे मेरा ये मानना है कि एक परसन क्या खाता है वो उसका परसनल अफेर है लेकिन एक कांट्री जहां बहुत स इसपेशली यह लोग फिगर्स हैं लीडर्स हैं कंट्री के या स्टेट लेवल के तो इनको इस चीजों का ध्यान जरूर रखना चाहिए कि ऐसी चीज़ें स्पेशली नवरात्रों के समय में यह सब चीज़ें बाहर ना आएं बिए कि वीडियो नवरात्रों के नवरात्रों के पहले दिन इस तरही के से वीडियो वाइरल लोन आपने आपने पे बड़ी बात है ये तो धर्म गुरु हैं और सनातन धर्म के जो समर्थक हैं उनको जरूर ठेस पहुंची होगी क्योंकि सब तो ये जानते हैं वो भी पड़े लिखे जो लोग हैं जानते हैं कि घरों में लोग खाते होंगे लेकिन पूरा उसका publicity हो जाना वाइरल हो जाना वीडियो तो हां कह कहीं न कहीं sentiments को ठेस पहुंची होगी साथ ये आने वाले वक्त में लोग सब चुनाव जाहर सी बात हम सब जानते हैं आने वाले हैं तो हिंदू वोटर्स पर इसका क्या असर पढ़ने वाला है हिंदू वोटर्स कहीं ना कहीं शायर नाराज होंगे मुझे ऐसा लगता है क् जहां आती है तो फेस कहीं ना कहीं लगी होगी और आसी वीडियो के बारे में अशर पढ़ा है और पढ़ता है ये बहुत तरीके से गलत है लोग सब शनाव आने वाले हैं हिंदू उटर्स का क्या आप रवीया रहने वाले हैं कि यह समय आने पर पता चले रहाँ कि क्या हो सकता है लेकिन मेहंगाई ज़रों कम होनी चाहिए महंगाई के पीज़र बहुत परिसाने हम लोग बड़ाम ऐसा है कि देखिए जिसको खाना आगो उसको तो कोई रोक नी सकता है वगर ऐसा है कि आप ओपन करके खाओगे और सबको पता लगेगा तो उसका असर तो जंता को गलत जाएगी जाएगा वो तो बिल्कुछ सभी बात है ऐसा नहीं करना सही है अगर खाई यह आपक साथी आने वाले समय में हम सब जानते हैं लोग सब एलेक्शन आने वाले हैं तो हिंदू वोटर्स का इस पूरे मुद्धि पर किस तरीके से उनका आगे क्या एक्शन रहने वाला है क्या हमें उनका रिस्पॉंस देखने को मिलेगा वोट बैंक पर उसका बेड़ बोंग प जो कि है मचली खाते हुए वीडियो इस वक्त वाइरल हो रही है तेजी से और तमाम लोगों का जो है इस पर उपीर निकल करा रहा है साथी प्याइब मुद्धी ने भी मुद्ध चेड़ा है तो शलिए हम इस पूरे मुद्धि पर जानते हैं पबलिक खीड़ा है गलत है साथी सनातनियों पर इसका क्या प्रभाव पढ़ रहा है कैसा प्रभाव पढ़ रहा है गलत प्रभाव पढ़ रहा है और यह नोजर्गा चलना है इसमें मजली काना ही नहीं चाहिए साथ इसके अलावा आने वाले दिनों में हिंदू वोटर्स का किस तरीके से वोट वैंक पर हमें प्रभाव देखने को मिलेगा इस पूरे किस दिके बाद आपकी क्या राय है इस पूरे मुद्दे पर सर कितना गलत है और कितना सही है बहुत गलत है यह नहीं होना चाहिए नो दुर्गा चला है यह उनको मचली नहीं घानी तेजसी आदफ का मचली खाते हुए वीडियो वाइरल हो रहा है और सार्थ ही राहूल गांधी का अमतिन कन पाबन तवार है इस पर यह मचली खाके वीडियो वाइरल कर रहे हैं इस सरतना गलत है क्या है तवड़ा हिंदू का तवार है देश हिंदू के लिए है इसमें तवार जो बना है इसमें हम नौन बेज खाना इससे बहुत दूर है इस सब चीजहों से और यह आप इस तरह की नेताइं रहसे दूरोज लगा रहते हैं किसी प्रकार के गलत है यह बहुत देश को कितने आगे ले जा रहे हैं यह कि इसमें जो नबराती का तवार है थैं किसी परिधार नंबेज से बहुत दूर होता है इसमें यह जो गलत तरीके से मजली खाके वीडियो दिखाके लोगों से पहुंचा रहा है कि हम जानभूच के वीडियो बना रहे हैं इसके बाद यह सिब चीजने गलत है इस पर बोर्ड बैंकिंग पर पड़ेगा इस पर बीजीपी को बहुत फायदा होने बाला है यही बीजीपी स सही तरीके से चल रही है वैसे वी चलती रहेगी मन बहुत फायदा लेने वाले यह गलत है इस तरह से आरेडी जो इतने बड़े नेता हैं देश के वो यह सब चीजे कर रहे हैं तो लोगों पर क्यासर पड़ेगा उनकी पार्टी के लोगों के लोगों पर इस पूरे करेंगे तो हम जैसे आम पबलिक लोग क्या करेंगे गलत है ना यह सब चीज है हमारे दर्म के खिलाब यह जो चीज़े बीडियो बायल करके आप मैं अब रात्री में यह सब कर रहा है यह गलत है यह हम लोगों के लिए ठेश पहुचा रहा है हिंदू के लिए आप गलत है सब सरसर गलत है इस चीज़ों को हम बिलकुल नहीं मानते हैं हम सनातन धर्म के साथ हैं और रहेंगे सदा रहेंगे हिंदू हैं हिंदू की तरह जीते हैं इस पूरे वाक्या पर हिंदू वोटर्स का किस तरीकी से प्रभाव पढ़ने वाला है आने वाले एलेक्शन में पू सब्सक्राइब को आगे चुनाम में जीत पकी है कि यह वो हिंदूत को लेकर चल रहें सनातन धर्म को लेकर चल रही है और राम भगवान के अब मंदिर बनवाया उनोंने इस पर हमको बहुत खुशे हुए हम इस पास लेकर आज भी गर्व करते हैं कि हमारा देश की पदान हुए है इस वक्त मुद्दा गर्माया हुआ है तेजस्री आदफ के वाइरल वीडियो जिसमें वो मचली खाते हुए हमें साफ नसर आ रहे है साथी राहुल गांधी का मटन कनेक्शन हम सब चाहते हैं पीम मोदी ने खोद अभी मुद्दा उठाया है आपकी इस पर क्या र जिराकत्रे के पहले दने इ αυτरे के से कोई वेडियो वायरल करना आधानाना थूट खी थीडियो गरना कहां तक ठीक है है सबी जगा खाते हैं यह लोग पर इससे पहले यह बाराल वीडियो हुआ है यह थोड़ा सा सुनने में और देखने में भी थोड़ा सा लगता है यसा नहीं करना चाहिए उनको सनातनियों को किस तरीक से ठेज पहुंच चीए इस वीडियो से मासमद्रा खाने से यह नहीं करना चाहिए मतलब मासमद्रा नहीं खाना चाहिए देखे हिंदू धर्म में सनातन धर्म में नौरात्री का एक लिशे समात होता है और नौ दिन जो है प्रकरति की एक आराधना है देवी की आराधना होती है तो सभावे के इस से दिनों में हम लोग अपने इंद्रियों पे कंट्रोल करते हैं सयम में ते रहते हैं और ब्रत उपवास करके हमारे सरीर और मन की सुद्धी के लिए कामना करते हैं और अनुस्ठान भी करते हैं तो ऐसे समय पे इस प्रकार से यह जो दिखाई दे रहा है कि मचली खा रहे हैं तो कहीं न कहीं यह हमारे धर्म के हिसाब से उचित नहीं है साथि सनातनियों पर किस तरीके से इसका असर देखने को मिल रहा है उनको कहीं न कहीं ठेस पहुंचिए क्या आपको भी असा लगता है निश्चित रूप से जो जो ऐसे राजनेतिक लोग हैं जो की एक पब्लिक में अपना एक उपीनियन फॉर्म होता है उनके बारे में तो ऐसा उनको नहीं करना चाहिए पारेल हो रहा है मचली खाते हुए पीए मोधी ने भी मुद्दा उठाया है साथी राहूल गांथी का भी हम मटन कनेक्शन जानते हैं पब्लिक की राय जानेंगे इस पर तेजेश्वी महाराज को हमारे से नमस्कार है नवरात्री में चिकन मटन नहीं खाना चाहिए यह हिंदू धर्म का हमारा अपमान है और लोगों का सब बुरा लगता है कि हम चिकन मटन नहीं का है हिंदू समाज हमारा एक ताप बना रहे हैं विलकुल दिके साथी सनातन धर लोगों को इससे बहुत थेज पहुंचिए आपके इस पर क्या राय है अब तो महाराजी जाने उसको बताना चाहिए कि हम क्या है क्या नहीं है मनुसिया है हम जानवर है नहीं और जो चिकन मटन खाते हैं वो इंसान नहीं होता है हिंदू धर्म की यह हमारी सनातन धर्म की कि राय बताते हैं हिंदू वोटकेस पर क्या असर पढ़ने वाला है आने वाले वक्त में बहुत खराब पड़ेगा जो हिंदू धर्म जानती है वो सनातन धर्मी है गव माता की रक्षा करनी चाहिए हर चीज को अपमान नहीं करना चाहिए यह हमारा संदेश है मेरी राय मे तो यह गलत है क्योंकि एक तो मतलब अपना हिंदू राष्ट है और उसमें नवरातिरे में इस तरह की वीडियो पोस्ट करना तो वाकई में काफी गलत है वो ठीक नहीं है साथी सनातन धर्न के लोगों पर इसका क्या प्रभाव पढ़ रहा है उनको ठेश पहुंस रही है कहीं नवरातिरे से और उसमें अब उन्हीं की मतलब पार्टी का कोई साधस्य ऐसा अगर वीडियो पोस्ट करता है तो कहीं से भी अच्छी बात नहीं है साथी आने वाले वक्त में हिंदू वोटर्स पर इस पूरे जो किस से का किस तरीके से प्रभाव हमें किस तरीके से असर देखते हो हम नजर आएंगे यह तो थोड़ा बताना हुसकिल है क्योंकि लोगों का विचार मितला अब सामने कुछ होता है वोट डालने के टाइम पर से कई बार बदल भी जाता है तो अभी विलाल तो मुश्किल है पर कुछ ना कुछ थोड़ा वह तो फरक पड़ेगा अपकी क्या राय में तो गलत है वो ऐसा उनको नहीं करना चाहिए था उन्होंने जिस वीडियो पोस्त किया है मचली खाते हुए बहुत गलत है साथी रा आवा नहीं करना चाहिए भस खाते तो बहुत सारे लोग है पर अब दिखा के और फिर इन लोगों को खासतोर सरी जो मतलब प्रतिनी दिये जंता के प्रतिनी उनको कम से कम ऐसी चीजे से बचना चाहिए मेरा तो यह मानना है इस मुद्दे पर ये रह है कि गलत है जो भी त साथी देखिए सनातन धर्म के लोगों को कहीं ना कहीं इस पूरे मुद्द से क्या आपको लगता है ठेज पहुंची यह पहुंची है बिल्कुल पहुंचेगी और पहुंची भी है क्योंकि यह नौरात्री का पावन पर्व है और इस समय तरीके के जो तेजस्वी यादा इसके अलावा आने वाले वक्त में हिंदू वोटर का क्या हमें प्रभाव देखने वाला है पूरे किस्ते के बाद क्या हमें असर देखने को मिली है जो मोदी जी है वह सब्सक्राइब और इस पूरे मुद्द पर आप क्या कहना चाहेंगे इस मुद्दे पर ये काने हैं चाहेंगे कि राजनीती अपनी जगर रखे और धर्म को अपनी जगर रखे राजनीती को धर्म से मुखना करें जोड़ेंगे इसका प्रभाव आने वाले चुनाव भी पड़ेगा जनता देख रही है कि आर अपने संके हिंदू समाज के कटर विरोधी सब ये सब करेंगे तो फिर आगे आम जनता क्या करेंगे इसके अलावा देखिए अभी आने वाले समय में हिंदू वोटर्स का इस पर क्या मतलब बास उनके उपर क्या इसका पड़ने वाला है पुरे किस्ते के बात हिंदू वोटर्स पर भी काफी असर पड़ेगा इसका क्योंकि लोग अपने आखों से देख रहे हैं वीडियो काफी वाइरल हो रहा है उनका ये सब चीज मास मचली खाते हुए मोधी इनका सब विरोध कर रहे हैं ये सब कर रहे हैं अपने खुदी टीम के लोग ऐसा करें क्या आपको लगते हैं कि सनातन धर्म के खिलाफ ये कोई उनकी मुहीम है या फिर ये कोई उनकी चाल है चाल का तो नहीं कैसकते पर उनको खुद सोचना चाहिए कि हम इतने हिंदू कटर विरोधी होते हुए भी इस सब चीजों का वो कर रहे हैं और वीडियो वाइरल हो र तरह कि क्या करना चाहते हैं तो इसे में ऐसे वीडियो आते हैं तो सनातनी जो है उनके अंदर उनकी मतलब भावना यहाद होती है क्योंकि खुद एक सनातनी है उनको ऐसा वीडियो वाइरल नहीं करना चाहिए नहीं को खाना चाहिए था इससे दुखी पोस्ता सभी लोगो यह ठीक नहीं है, मतलब ऐसा नहीं करना चाहिए उनको सनातन धर पर इस पूरे मुद्रिका किस तरीके से असर हमें पड़ता नसर आ रहा है अब देखिए जादा तर तो लोग मतलब मीड मशली खाते हैं लेकिन नवरात्रियों में खास तोर्स में विश्य ध्यान लखा जाना चाहिए कि इस नो दिन जो है विश्य तोर पर छोड़ देना चाहिए सब चीज़े और वैसे तो देखा जाए तो पश्यू पक्षी कोई भी हो वह आने वाले वक्त में हम सब जानते, लोक कैस सब चणाब आने वाले हैं हींदू, जो कि है वोटतर्स का, किस तरीक से प्रभाफ पडेग वोटबेंक पर इस पूरे मुद्दे के बारत लेकिन लोगों को ओचित नहीं लगाए कि आप सरगे से मीड मच्छी खा रहे हैं लोगों दिखा रहे हैं ओचित नहीं है तेजब जी आदब जी तो एक धरम बिरोधी हैं जिनके पिता जी ने लाको हिंदुों का कतलियाम करवाया वो तो सनातन धर्म से पहले से चड़े हुए हैं और ये तो हमारा पावन पवित्र महिना है चेत्र नवरात्रे इसमें हम माता को पूछते हैं यहां तो बिश्त रखती है हमारी मात वेहने बड़ा पवित्त दिन होता है एस पवित्त्न से कि जो तो कोई बोलने का इनके हली सब्दी नहीं है यह जो कभी हमारे सनातन धर्म को नफ को पूछ सकते ना कभी पूछेंगे सनातन धर्म के विरोध में कोई एक मुहीं चलाई जा रहे है सनातन धर्म को जो लोग जतने भी धर्म विरोधी है यतनी भी तागते हैं वो नष्ट हो जाएंगी क्योंकि ये सादू संतों का देसे ये भारत कभी किसी से मिटा नहीं है और ये जो छोटे मोटे नेता हैं ये कभी कुछ नहीं कर पाएंगे सनातन धर्म का और जहां तक तेजस्वी यादव जो चा रहे हैं कि हम मचली खाएंगे तो मचली खाकर हम बहुत अच्छे बन जाएंगे इससे आपका चरित दिख रही है कि आप लोग एक यादव जाती से आकर इस प्रकार से कृष्ण बन सकते होके आप केसी नास्तिक चीजे खा रहे हो ये तो आप बहुत जादे घिनोना काम कर रहे हो सनातन धर्म के अंदर आने वाले वक्त में हिंदू वोटर्स का इस पूरे किस्ते को लेकर क्या हमें असर देखने को मिलने वाला है असर तो बहुत तेजी से 400 के पारी जाएंगे क्योंकि राम मंदिर हमारा बन चुका है 370 धारा हट गई है जहां तक जितना भी तेजी से काम हो रही है इस भारत को जिस परकार से 70 साल पहले चले जाए तो बहुत जादे हमारे देश के लिए हिंदु धरम को हानी पहुंचती थी तो बहुत बड़ीया कारी हो रही है सनातन धर्म को लेकर जिसके बारे में लगता है कि 80% लोगों की तरफ जड़ासा भी किसी तरीकों को लोगों का ध्यान नहीं है सबकी तरफ ध्यान देना चाहिए विक्ति क्यवाल अगर नानविष खाके अगर ये सोच रहा है कि बहन से वोट दे तो यह सूच रहा है कि यह मसली और नॉन्वेस दिखा कि मुस्लिम विक्ति हमें वोड देगा तो उस्ता छोटा सोच है आज मुस्लिम विक्ति बहुत अच्छे सवाव का है और कता ही इस भावना से कोई भी ना हिंदू पक्ष सहमत होगा और ना ही कोई मुस्लिम भक्ष राह कि अगर इस तरीके की वीडियो प्रचलित करते हैं हमें तो नहीं लगता कि वह हिंदू वोड के लिए सोचते हैं या वह चाहते हैं कि उन्हें वर्वर्ट के साथ इसमें कोई संदेह आपको क्या लगता है इसमें भी कोई दो मत होना चाहिए खिलवाल नहीं उपहास किया अपने हमको तो यार अपना दोस्ते बात बात बताना चाहेंगे कि एक फिल्म ने देखी दिना वो तुझ में रब दिखता है करके तो हम लोग तो इस टाइप के आदमी और मोधी जी में रब दिखता है यार कुछ बात इसके आगे क्या बोला है राहुल गांधी जी वैसे प्रसिद्ध हैं किस नाम से प्रसिद्ध हैं ये जानकारी देने की आओ सकता नहीं है और मोधी जी अगर बेशित के लिए सोच रहे उतमें बिहार यूपी और कुछ राज्यों के लिए सोचा जाय तो गलत है मोधी जिस इस्तर पर चल नहीं उस राजनीती को अगर कांग्र प्रवाजपा वोट कोई नहीं बिगाल सकता है बाजपा के जो वोट है वह आते रहेंगे इनके वोट कर सकते हैं हिंदुति की राजनीति और मुस्लिम की राजनीति का इस समय बताएगा बोटिंग होने के बाद पता चलेगा वह समय बताएगा भाई साब क्या ठीक है वैसे तो नौरातों में हिंदु समाज में में मचली का सेवन निस्टेद माना गया है और अगर इसको बंधी रखना चाहिए बंधी रखना चाहिए जरूरी होता इसे और तो अच्छी बात है ठीक है राहूल का अंधियो का हिंदु बोट कर क्या अतर पलेगा हो सकता है बहुत ज़्यादा असर पढ़ना चाहिए क्योंकि भाई हिंदु लोग में तभी मीड क्या असर पढ़ाएगा हमारे उपर हमारे बोट कटेंगे हिंदु और भीपाची निया वातरी के साथ किल्वाल किया है लोग अगर सभी हो जो कर रहे है ठीक है कि अब आपने जाएगा तो यह मोधी ने राहूल गांधी के मटा न तो यह ज़िए आपको अभी भारी लग रहा है बाद में मोधी अच्छा है मोधी सबके लिए अच्छा आदमी है और चुकि दोनो जो नेता है एक तो प्रदेशी सरका है ती जशियादा और राहूल गांधी गांधी परिवार राश्ची सरका नेता है और पूर कांग्रेश अध्यक्विरा और सनातन धर्म से अपने आपको जोड़ के बताता है तो मेरे ख्याल से ये जो उनका क्रित ये बिवहार सनातन हीद में नहीं है हिंदू धर्म के हीद में नहीं है और ना जो पूर के कांग्रेश माहत्मा गांधी जो सनातन का एक इस्तंब था इस्तंब रुआ करदा था उसके आचरण के जश्ट विरोध में है राहुल गांदे जी बिल्कुल ये गलत है आप आप जो खाए जो पिए वह आपकी आचरण में है वह अपने व्यक्तिकत मामला है इसका सोसल मीडियो में क्या बताना चाह रहे हैं कि हिंदू के प्रतिक्य अब आप अपना सवेद्ना बेक्ट करना चाहरे हैं ये गलत है असा नहीं करना चीए अब आप कहरें कि इस तरह के वीडियो को आप किस तरह से देखते हैं नरेल मोधी के कहना बहुत सही है कि राहुल गांदी जी वो चैन्वीपक्स की कोई भी नेता ये बस दिखावाई क में करें सब्ली दhow और हिंदु धर्म की बात करते हैं यह समय समय पर उभी अप्युल दीजी में कि चया क्या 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 काम करते हैं यह समय के दिखावा के लिए कौन करते हैं कि सब्सक्राइब कॉम सब्सक्राइब见 नारी जीएखakahुट थर्म की हऊनुट पाशव incidents है और ऐसे यह लोग देश के जिम्मेदार देता है और इस ताइब के मान इस मशिलिया खाकर अपने वीडियो और अपने फेस्ट बॉक पजाल तर यह लोग आप फाम कर देगी और हमारे देश का फ्वान ले इन लोग हमारी हसी उडा रहे हैं सानातन की हसी उडाने की कोशिश और इनके यो इनको इसका इनका अल्याम बहुच में इनको बहुतना पड़ेगा यही चान है देखे मेडम यह तो सभाविक है बहुत ज्यादा माहिनेस होगा मैं तो ऐसा समझता हूं कि अगर जो बेक्ति माता को अगर चलेंज कर रहा है जो खुद भी एक बाल स्वरूप ह जगत जनी स्वरूप मांते हैं बहुत सारे विजवान बहुत सारे जो परम भगता है माता के मा धर्म हो और मां का अपमान करना के विज़्ट उसके रागनितिक केरियर को समझत करने के प्राबर में तो यह ती इस मुद्धे पर जनता की राय कुछ ऐसे मुद्धों को जान उने के लिए जुड़े रहें पब्लिक फर्स्ट के साथ नमस्कार उने के साथ नमस्कार